हमार रुस्तोई मेरो वसबनी के स्वागत भतर वसबनी के हमार परणाव चली तो हम आलू इस तरीका से खटले बानी एक रखे हलका सन नमक डाल के पॉयल कर दे हम तो गर्ब पानी पहली से हम गर रखल रही ओपरे हलका सन नमक डाल के दो से तीन मिनट अच्छा से उबाल आवे तक ले हम कर ले हम बने हलका उबाल ले हम ज्यादा उबालम ना ता आलू गल जाए ता हलका ही सा हम उबालम क्यों डाल के निकाल ले बेग के बाग चली ते एक रखे 2-3 मिनट हो गई अब एक रखे हम अच्छा से थोड़ा सा पाने में लए देया बहुगराबाद हम निकाल लेता निए एसे काहो कि थोड़ा सा हलका सा बॉयल हो जाला ता आलो के स्वाद भी अच्छा हो जाला और मतलब की बने में भी अच्छा हो खेला और क्रिस्पी भी हो जब हम एक रखे तलापता तो चली आज हम रहुआ समी के बताओ तरी चिली पेटेटो के पेटेटो चिली के रेसिपी पेटेटो चिली बनाए खती हम पहले आलो के काट ले ले रहें अब एकरा में हम डालाँ थोड़ा सा कौन फलोर के आटा मतलब 2-3 चमच कौन फलोर के आटा अउकरा में 1-5 चमच डाल दे हम मैदा ज्यादा मैदा ना डालाँ जिसे आधा आधा ही कौन फलोर से आधा ही अच्छा से मिक्स कर ले हम अब एकरे में हम जो आलो बॉयल के लिए रहें सब के डाल के हलका सा फेट ले हम जिससे सब आलो में चारो तरफ से मिक्स हो जाए अची पक जाए ते इस तरीका से हम चारो तरफ मिक्स कर ले ले बानी और चिपक भी गई लगा अब एकरा के हम ग पूरा गरम तेल ना हो चाहिण हलका घी थोड़ा सा नरम होगे झाई ताकि आलू अंदर से क्रिस्पी हो जाए ज़ादा यह करेकराम क्रिस्पी करें ज्यादा मतलब कि demonstrate कि यह घरम जादा निकाल लें इसी तरीका से जितना बाह हम आलू उतना के हम क्रिस्पी कर लें क्रिस्पी के लिए से कहो के लिए कि अच्छा सा स्वाधाई कुरकुरा होगी तो इसी तरीका से जो पहला बार हम कही निया दूसरा बार भी वैसे ही करके हम सब निकाल लेता हैं चलिता हम आलू के और च़िली सौस पाउडर से डाल दे हम घोल्टीप पाउडर थोड़ा सा धोडा सा हम चीनी एकरा में एड़ कर आई भी नेगर भी ना रहे तरो आफ गणा है निवाकरम रेख वी मताई राख तो म्हाने बनाए रखें अब चली तेल ले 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 बनी बेन में अउक्यों में कटा हुआ अद्रक और लशुन डाल दे हम आधा अधा चम्मच कटा हुआ अद्रक अलशुन थोड़ा सा बारिक चौप कर दे हम अदो से तीन गो हरी मेज नाखे तो लाद मेज ये भी रह भाद डाल सकता है अहलका सा सुनाहला होने तक ले भून ले हम एमें डाल दे हम हम सब सुनाहला हो गए लवा अब एमें डाल दे हम हम सिमला मेर्श और प्याज बराबर मातरा में हम काट के डले बने जैसे आलू होके उकर आधा सिमला मेर्श आधा प्याज इसे कौई कि जैसे कोई चीज़ बनाऊजा नो तो हिसाब से बनाइए कोई भी ज्यादा और कोई भी कम ना थोड़ा सा क्रिस्पी हो खें ज्यादा एक रहा प्राई नेके करेंगे तहल का सही हमार थोड़ा सा देखी इस तरीका से चलाते हुआ बराबर चलाओत रहा नदर पेन में बढ़ जाई अभी हमर फ्राई हो गेलवा अब जो हम बने ले रही लसुन अद्रख के पेश्ट उडाल दे हैं अगर लसुन अद्रख के पेश्ट ना होगी तो कोई बात ना लसुन अद्रख हम चौप करके डाल चुकल वानी रोट लसु पाने लेकि जितना ग्रेभी हम रहा त्यार करें दो इतना पानी हम डाल के अगरा में डाल दे हम थोड़ा साहं सौस के हल्का भूंले हम ताकि टेस्ट अच्छा है नमक सवाधी अंसा डाला चाही तरह नहीं डाले काहिए थोड़ा सा नमक रहेला सौस पे इस जलते हम नमक डालक फ्राइब को कταई करें नमक डाल चुक़ल चाहँ कड़ा ही हम फैन हललक कशाता अध्या उत्याव्जार कशाता फ्राइब कशें कट्राइब में पयानका में लितित इंताया थे टेश्ट श्याए और पहलों वहाइब कईसान लागाल कमेंट के ज़रूर करता हैं कि हमारेसिपी रहा लो चाल को पर पोकष को निग open पर riddenर मेन निकाल लेटा हैं अला बाचन के लंज बोक्स में भी दे सकता हैं नास्ता TV भी दे सकते हैं यह चीज के साथ मन को कि हो चीज के साथ हमारे सी पिकाद देखे काती रोजनी को बहुत बहुत